हाय फ्रेंड्स, सामान्य हिंदी की मुहावरे श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे चा वर्ग में च से शुरू होने वाले मुहावरे। सबसे पहले है चल बसना, जिसका अर्थ है मर जाना, जिसका वाक्य प्रयोग है बेचारे का बेटा भरी जवानी में चल बसा। नेक्स्ट है चार चाँद लगाना, जिसका अर्थ है चौगुनी शोभा देना, जिसका वाक्य प्रयोग है निबंधों में मुहावरों का प्रयोग करने से चार चाँद लग जाता है। नेक्स्ट है चिकना घड़ा होना, जिसका अर्थ है बेशर्म होना, जिसका वाक्य प्रयोग है तुम ऐसा चिकना घड़ा हो तुम्हारे ऊपर कहने सुनने का कोई असर नहीं पड़ता। नेक्स्ट है चिराग तले अंधेरा, जिसका अर्थ है पंडित के घर में घोर मूर्खता आचरण, जिसका वाक्य प्रयोग है पंडित जी स्वयं तो बड़े विद्वान हैं किंतु उनके लड़के को चिराग तले अंधेरा ही जानो। नेक्स्ट है चैन की बंशी बजाना, जिसका अर्थ है मौज करना, जिसका वाक्य प्रयोग है आजकल राम चैन की बंशी बजा रहा है। नेक्स्ट है चार दिन की चांदनी, जिसका अर्थ है चौथे दिन, चौड़े दिन का सुख, जिसका वाक्य प्रयोग है राजा बलि का सारा बल भी जब चार दिन की चांदनी ही रहा तो तुम किस खेत की मूली हो। नेक्स्ट है चींटी के पर लगना या जमना, जिसका अर्थ है विनाश के लक्षण प्रकट होना, जिसका वाक्य प्रयोग है इसे चींटी के पर जमना ही कहेंगे कि अवतारी राम से रावण बुरी तरह पेश आया। नेक्स्ट है चू न करना, जिसका अर्थ है सहजाना या जवाब न देना, जिसका वाक्य प्रयोग है वह जीवन भर सारे दुख सहता रहा पर चू तक न की। नेक्स्ट है चादर से बाहर पैर पसारना, जिसका अर्थ है आय से अधिक व्यय करना, जिसका वाक्य प्रयोग है डेढ़ सौ ही कमाते हो और इतने खर्चीली लतें पाल रखी हैं, चादर के बाहर पैर पसारना कौन सी अकलमंदी है। नेक्स्ट है चाँद पर थूकना, जिसका अर्थ है व्यर्थ निंदा या सम्मानीय का आदर करना, अनादर करना, जिसका वाक्य प्रयोग है जिस भले मानस ने कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा उसे ही कुछ बुरा भला कह रहे हो, भला चाँद पर भी थूक जाता है। नेक्स्ट है चूड़ियाँ पहनना, जिसका अर्थ है स्त्री की सी असमर्थता प्रकट करना, जिसका वाक्य प्रयोग है इतने अपमान पर भी चुप बैठे हो, चूड़ियाँ तो नहीं पहन रखी है तुमने। नेक्स्ट है चेहरे पर हवाइयाँ उड़ना, जिसका अर्थ है डरना या घबराना, जिसका वाक्य प्रयोग है साम्यवाद का नाम सुनते ही पूंजीपतियों के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगती हैं। नेक्स्ट है चांदी काटना, जिसका अर्थ है खूब आमदनी करना, जिसका वाक्य प्रयोग है कार्यालय में बाबू लोग खूब चांदी काट रहे हैं। नेक्स्ट है चंपत हो जाना, जिसका अर्थ है भाग जाना, जिसका वाक्य प्रयोग है जब काम करने की बारी आई तो राजू चंपत हो गया। नेक्स्ट है चकमे में आना, जिसका अर्थ है धोखे में पड़ना, जिसका वाक्य प्रयोग है, किशोर किसी के चकमे में आने वाला नहीं है, वह बहुत समझदार है। नेक्स्ट है चकमा देना, जिसका अर्थ है धोखा देना, जिसका वाक्य प्रयोग है, वह बदमाश मुझे धोखा देकर भाग गया। नेक्स्ट है चक्कर में आना, जिसका अर्थ है फंदे में फंसना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मुझसे गलती हो गई जो मैं उस ठग के चक्कर में फंस गया। नेक्स्ट है चना चबैना, जिसका अर्थ है रूखा सूखा भोजन, जिसका वाक्य प्रयोग है, आजकल रामू चना चबैना खाकर गुजारा कर रहा है। नेक्स्ट है चपत पड़ना, जिसका अर्थ है हानि अथवा नुकसान होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, नया मकान खरीदने में रमेश को बीस हजार की चपत पड़ी। नेक्स्ट है चमक उठना, जिसका अर्थ है उन्नति करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, रामू ने जीवन में बहुत परिश्रम किया है, अब वह चमक उठा है। नेक्स्ट है चमड़ी उधेड़ना या खींचना, जिसका अर्थ है बहुत पीटना, जिसका वाक्य प्रयोग है, राजू तुमने दोबारा मुंह खोला तो मैं तुम्हारी चमड़ी उधेड़ दूंगा। नेक्स्ट है चरणों की धूल, जिसका अर्थ है तुच्छ व्यक्ति, जिसका वाक्य प्रयोग है, हे प्रभु मैं तो आपके चरणों की धूल हूँ, मुझ पर दया करो। नेक्स्ट है चलता पुर्जा, जिसका अर्थ है चालाक, जिसका वाक्य प्रयोग है, रवि चलता पुर्जा पुर्जा है, उससे बचकर रहना ही अच्छा है। नेक्स्ट है चस्का लगना, जिसका अर्थ है बुरी आदत, जिसका वाक्य प्रयोग है, धीरू को धूम्रपान का बहुत बुरा चस्का लग गया है। नेक्स्ट है चांद का टुकड़ा, जिसका अर्थ है बहुत सुंदर, जिसका वाक्य प्रयोग है, रामू का पुत्र तो चांद का टुकड़ा है, वह उसे प्रतिदिन काला टीका लगाता है। नेक्स्ट है चांदी काटना, जिसका अर्थ है खूब लाभ होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, आजकल राम रतन की कारोबार में चांदी कट रही है। नेक्स्ट है चांदी ही चांदी होना, जिसका अर्थ है खूब धन लाभ होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अरे मित्र यदि तुम्हारी ये दुकान चल गई तो चांदी ही चांदी हो जाएगी। नेक्स्ट है चांदी का जूता, जिसका अर्थ है घूस या रिश्वत, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब रामू ने लाइन में लगे बिना अपना काम कर लिया तो उसने मुझसे कहा, तुम भी चांदी का जूता मारो और काम कर, करा लो, लाइन में क्यों लगे हो। नेक्स्ट है चाट पड़ना, जिसका अर्थ है आदत पड़ना, जिसका वाक्य प्रयोग है, रानी को तो चाट पड़ गई है, वह बार बार पैसा उधार मांगने आ जाती है। नेक्स्ट है चादर देखकर पाँव पसारना, जिसका अर्थ है आमदनी के अनुसार खर्च करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, पिताजी ने मुझसे कहा कि आदमी को चादर देखकर पाँव पसारने चाहिए, वरना उसे पछताना पड़ता है। नेक्स्ट है चादर के बाहर पैर पसारना, जिसका अर्थ है आय से अधिक व्यय करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जो लोग चादर के बाहर पैर पसारते हैं हमेशा तंगी का ही अनुभव करते रहते हैं। नेक्स्ट है 420 जिसका अर्थ है कपटी एवं धूर्त व्यक्ति, जिसका वाक्य प्रयोग है, मुन्ना 420 है, इसलिए सब उससे दूर रहते हैं। नेक्स्ट है चार सौ बीसी करना, जिसका अर्थ है छल कपट या धोखा करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मित्र तुम मुझसे चार सौ बीसी मत करना, वरना अच्छा नहीं होगा। नेक्स्ट है, चिकनी चुपड़ी बातें, जिसका अर्थ है धोखा देने वाली बातें, जिसका वाक्य प्रयोग है, एक व्यक्ति चिकनी चुपड़ी बातें करके रामू की माँ को ठग ले गया। नेक्स्ट है, चिड़िया उड़ जाना, जिसका अर्थ है चले जाना या गायब हो जाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अरे भाई कब से तुमसे कहा था कि शहद अच्छा है ले लो, अब तो चिड़िया उड़ गई, जाओ अपने घर। नेक्स्ट है, चिड़िया फंसाना, जिसका अर्थ है किसी को धोखे से अपने वश में करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब परदेश में एक आदमी मुझे फुसलाने लगा तो मैंने उससे कहा, अरे भाई अपना काम करो, ये चिड़िया फंसने वाली नहीं है। नेक्स्ट है, चिंगारी छोड़ना, जिसका अर्थ है लड़ाई झगड़े वाली बात करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, राजू ने ऐसी चिंगारी छोड़ी कि दो मित्रों में झगड़ा हो गया। नेक्स्ट है, चिराग लेकर ढूंढना, जिसका अर्थ है बहुत छानबीन या तलाश करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मैंने माँ से कहा कि राजू जैसा मित्र तो चिराग लेकर ढूँढने से भी नहीं मिलेगा, इसलिए मैं उसे अपने घर लाया हूँ। नेक्स्ट है, चिल्लपों मचना, जिसका अर्थ है शोरगुल होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब कक्षा में अध्यापक नहीं होते तो चिल्लपों मच जाती है। नेक्स्ट है, ची बोलना, जिसका अर्थ है हार मान लेना, जिसका वाक्य प्रयोग है, आज राजू कबड्डी में ची बोल गया। नेक्स्ट है, चींटी के पर निकलना, जिसका अर्थ है मृत्यु के निकट पहुंचना, जिसका वाक्य प्रयोग है, रामू ने जब ज़्यादा आतंक मचाया तो मैंने कहा लगता है अब चींटी के पर निकल आए हैं। नेक्स्ट है, चुटकी लेना, जिसका अर्थ है हंसी उड़ाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब रमेश डींग मारता है तो सभी उसकी चुटकी लेते हैं। नेक्स्ट है, चुटिया हाथ में लेना, जिसका अर्थ है पूर्ण रूप से नियंत्रण में होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मित्र उस बदमाश की चुटिया मेरे हाथ में है, तुम फिक्र मत करो। नेक्स्ट है, चुल्लू भर पानी में डूब मरना, जिसका अर्थ है अत्यंत लज्जित होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब सबके सामने राजू का झूठ पकड़ा गया तो उसके लिए चुल्लू भर पानी में डूब मरने वाली बात हो गई। नेक्स्ट है, चूना लगाना, जिसका अर्थ है ठगना, जिसका वाक्य प्रयोग है, कल एक अनजान आदमी गोपाल को सौ रुपये का चूना लगा गया। नेक्स्ट है, चूहे बिल्ली का बैर, जिसका अर्थ है स्वाभाविक विरोध, जिसका वाक्य प्रयोग है, राम और मोहन में तो चूहे बिल्ली का बैर है, दोनों भाई हर समय झगड़ते रहते हैं। नेक्स्ट है, चेहरे का रंग उड़ना, जिसका अर्थ है निराश होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब रानी को परीक्षा में फेल होने की सूचना मिली तो उसके चेहरे का रंग उड़ गया। नेक्स्ट है चेहरा खिलना, जिसका अर्थ है खुश होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब अमित दसवीं में उत्तीर्ण हो गया तो उसका चेहरा खिल गया। नेक्स्ट है चेहरा तमतमाना, जिसका अर्थ है बहुत क्रोध आना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब बच्चे कक्षा में शोर मचाते हैं तो अध्यापक का चेहरा तमतमा जाता है। नेक्स्ट है चैन की वंशी बजाना, जिसका अर्थ है सुख से समय बिताना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मेरा मित्र डॉक्टर बनकर चैन की वंशी बजा रहा है। नेक्स्ट है चोटी और एड़ी का पसीना एक करना, जिसका अर्थ है खूब परिश्रम करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मुकेश ने नौकरी के लिए चोटी और एड़ी का पसीना एक कर दिया है। नेक्स्ट है चोली दामन का साथ, जिसका अर्थ है काफ़ी घनिष्ठता, जिसका वाक्य प्रयोग है, धीरू और वीरू का चोली दामन का साथ है। नेक्स्ट है चोटी पर पहुंचना, जिसका अर्थ है बहुत उन्नति करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अध्यापक ने कक्षा में कहा कि चोटी पर पहुंचने के लिए व्यक्ति को अथक परिश्रम करना पड़ता है। नेक्स्ट है चोला छोड़ना, जिसका अर्थ है शरीर त्यागना, जिसका वाक्य प्रयोग है, गांधी जी ने चोला छोड़ते समय हे राम कहा था। नेक्स्ट है चंडू खाने की, जिसका अर्थ है निराधार बात, जिसका वाक्य प्रयोग है, मेरे सामने तुम चंडू खाने की मत सुनाया करो, मुझे तुम्हारी किसी भी बात पर यकीन नहीं है। नेक्स्ट है चट कर जाना, जिसका अर्थ है सबका सब खा जाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, वह तीन दिन से भूखा था, सारा खाना एकदम चट कर गया। नेक्स्ट है चप्पा चप्पा छान डालना, जिसका अर्थ है हर जगह जाकर देख आना, जिसका वाक्य प्रयोग है, पुलिस ने जंगल का चप्पा चप्पा छान मारा लेकिन चोरों का सुराग न मिला। नेक्स्ट है चर्बी चढ़ना, जिसका अर्थ है मदांध होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, लॉटरी लगते ही प्रमोद पर चर्बी चढ़ गई है, दूसरों को कुछ समझता ही नहीं है। नेक्स्ट है चहल पहल होना, जिसका अर्थ है रौनक होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, दिवाली के कारण आज बाजार में बहुत चहल पहल है। नेक्स्ट है चाकरी बजाना, जिसका अर्थ है सेवा करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, राम कमल ने अपने अधिकारी की खूब चाकरी बजाई फिर भी उसका प्रमोशन न हो सका। नेक्स्ट है चिल्ले का जाड़ा, जिसका अर्थ है बहुत भयंकर ठंड, जिसका वाक्य प्रयोग है, जनवरी माह में दिल्ली में चिल्ले का जाड़ा पड़ता है, अगर इन्हीं दिनों जाना पड़े तो गर्म कपड़े लेकर जाना। नेक्स्ट है चुगली खाना या लगाना, जिसका अर्थ है पीछे पीछे निंदा करना, इसका वाक्य प्रयोग है, जो लोग पीछे पीछे दूसरों की चुगली लगाते या खाते हैं उनकी पोल जल्दी ही खुल जाती है। नेक्स्ट है चुटकी बजाते बजाते, जिसका अर्थ है चटपट, जिसका वाक्य प्रयोग है, आपका यह काम तो मैं चुटकी बजाते बजाते पूरा कर दूँगा, आप चिंता न करें। नेक्स्ट है, चूचू का मुरब्बा, जिसका अर्थ है बेमेल चीज़ों का योग, जिसका वाक्य प्रयोग है, यह पार्टी तो चूचू का मुरब्बा है, न जाने इस पार्टी में कहाँ कहाँ के लोग शामिल हैं। नेक्स्ट है चूर चूर कर देना, जिसका अर्थ है नष्ट करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, कारगिल युद्ध में भारतीय सेना ने पाकिस्तान का घमंड चूर चूर कर दिया था। नेक्स्ट है चूल्हा जलना, जिसका अर्थ है खाना बनना, इसका वाक्य प्रयोग है, रामेश्वर के यहाँ इतनी तंगी है कि दो दिन से घर में चूल्हा तक नहीं जला है। नेक्स्ट है चौखट पर माथा टेकना, जिसका अर्थ है अनुनय विनय करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, वैष्णो देवी की चौखट पर जाकर माथा टेको तभी कष्ट दूर होंगे। नेक्स्ट है चल निकलना, जिसका अर्थ है प्रगति करना या बढ़ना। नेक्स्ट है चिकने घड़े पर पानी पड़ना, जिसका अर्थ है उपदेश का कोई प्रभाव न पड़ना। नेक्स्ट है चुनौती देना, जिसका अर्थ है ललकारना। नेक्स्ट है चंडू खाने की गप, जिसका अर्थ है झूठी गप। नेक्स्ट है चींटी के पर जमना, जिसका अर्थ है ऐसा काम करना जिससे हानि या मृत्यु हो। नेक्स्ट है चाचा बन, बनाना, जिसका अर्थ है दंड देना। फ्रेंड्स, आज के लिए सिर्फ इतना ही।